मैं एक I.E.S. ओफिजर को जानता हूँ, दो I.P.S. को जानता हूँ, बहुत योगनी लोग, देश के सबसे अच्छे संसाओं से पड़े हुए लोग, प्रोपर I.E.S., प्रोपर I.P.S. में नौकरी करने बारे लोग, और इन तीनों ने अपना जीवन समाप्त कर लिया, नौक पा रहे थे, let go नहीं कर पाए, तो give up कर दिया, और इसलिए मुझे एकसार रखता है कि जतनी चीज़े हम सिखाते हैं बच्छों को, history, economics, literature, वो सब ठीक है, उम्जोई महत्व है, शायद उससे ज्यादा महत्व इस चीज़ का है कि ये समझे कि अपने emotions हो कैसे manage करना है, जब जीवन में ऐसार लगे कि सब खत्म हो गया है, जब जीवन में लगे कि बहुत टॉक्सिक किसम की life हो गई है, उससे बाहर कैसे निकले, शायद ये सबसे महत्वर्ण लेसन होता है, जो हम सब को सीखना चाहिए, मैंने कहीं से सीखा नहीं है, ना मैंने इसी किताबे पढ़ी ह हलां कि मैंने दो किताब मंगवाई हैं पिसले हफते, पढ़े नहीं ये बितक, तो मैं किताबों के बैस में नहीं जानता, कैसे सीखते हैं, लेकिन जिवन समाब्द किया कि रिष्टा उसके हाद से छूट रहा था, एक ने इसलिए जीवन समाब्द किया, कि ये रिष्टा बन गया था, पर समाज के दबाओ, घर के दबाओ, मैनेज नहीं कर पाए, एक ने जिन्दगे पर शादी नहीं कि इसलिए कि वो पुरानी यादों को भूल नहीं पाया, अरे एक बर गलती होगे तो होगे, आगे तो समाब्द बन में है भाई, क्यों इतना हावी रशना उस नहीं नजर में शून नहीं हूँ, तो फिर जीवन कैसे बने, जीवन कैसे बचे, इन सारी कहानियों का मूल भाव एक ही है, अजर आप खुद को हैंडल नहीं कर सकते, तो दुनिया को क्या हैंडल करेंगे, दुनिया को हैंडल करेंगे, दुनिया को हैंडल करने से पहले, ख रामबान उपाए है उसको गोलते हैं the art of letting go, जाने दो.